घर पे हम फ्राइड रैस बनाते हैं लेकिन वो रैस्टो वाला टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आपाता पूरी कोशिश करते हैं फिर भी नहीं आता है ऐसा क्या सीक्रेट डालते हैं या करते हैं वो ही चीज आज इस वीडियो में जानेंगे हम तो शुरू करते हैं स्वाध का स्वाध की मित्रो के साथ में कैसे में स्वाध की मित्रो मैं शैबू पर आपका स्वागत करता हूं अपनी अन्स केचन में तो यहां पर हमने राइस लिया है एक कप राइस कौन सा लेना है वैसे जो एक्चुल में राइस लिया जाता है वो हमेशा सेला राइस लिया जाता ह मार्केट के अंदर जो दुकावनों में बनाया जाता है लेकिन हम यहां पे बासमती लॉंग ग्रेन राइस का इसमाल करें जो 2 साल पुराना है चामल जितना पुराना होता है उतना बढ़िया होता है तो इसको सबसे बहुत करना होगा हमको यहां पर हमने आदे गंटे के लिए इसको सोक किया है कोई सावी बातमती राइस हो उसको 20-30 मिनिट का टाइम होता है इससे ज्यादा नहीं करना चाहिए तो चलिए यह सोकिंग हो रहा है तब तक कटिंग कर लेते हैं फ्राइड राइस कोई सावी बना रहे हो उसके अंदर भरपूर मातरा के अंदर सबजिया होनी चाहिए थोड़ा सा नमक जिससे चाहुलों में थोड़ा नमकिन लगे और एक चोटा चमच तेल का जिससे चाहुल आपस में चिपकेंगे नहीं ज्यादा तेल दालने की जरुवत नहीं है यह जो मैथड़ है यह है ड्रेन आउट मैथड इसके अंदर पानी को फैका जाएगा उबल फैक जिससे चाहुलों तो चाहुल टूटने लगजाएगा एक ठोटा चमच, यहां पर हम विनेगर का इसमाल कर रहे हैं अब अज़ा यह विनेगर मैं यहां पर क्यों चाहुक ही मिटाला उच्शोन ढ़ने की जुटा ठाल के निलीक आती आती है जाए चाहुलों के अंदर इसार मिनिट ही राइस तेयार हो जाता है वैसे आप चेक कर सकते हैं इस तरहे से लिकाल के एक दाना उठाये हाथों से हल्का सा टोड़ी है टुकुड़ा टूटना चीह जाएmm, मैशनी होना चीह, मतलब की कसर है तो इतनी ही कसर हम चेहिए फटा पट से निकाल लेते हैं, जे अगले दिन भी बना सकते हैं या शुबह बना या तो शाम को बना सकते हैं जिसको ठंडा होने के लिए रख दिया हमने आपे तो यहाँ पर मैंने एक आईरेंड की वॉक ली है इसमें डालेंगे एक बड़ा चमस टेल यादा नहीं एक बड़ा चमस टेल कड़ाई को अच्छी तरह से गरम करना है मेरे पास है इसलिए मैं इसमें बना रहा हूँ अगर आपके पास में नहीं है कोई दिक्कत नहीं है अवाइट कर दें इसको नॉर्मल जो घर की लोही की कड़ाई होती है उसमें भी आप बना सकते हैं सबसे पहले क्या किया जाता है कि जो वाक होती है उसको अच्छी तरह से सीजन किया जाता है तेल के साथ में हमेशे रेस्टोरेंट के अंदर क्या कहेता है नूडल्स और राइस बनाने के लिए हमेशे एक कड़ाई अलग से रखते हैं उसमें पानी वाला आइटम मतलब मंचूरियन चिली चिकन नहीं बनाते हैं तो हम इसको अच्छी तरह से करम करके तेल को चारो तरह फैला लेते हैं यह कड़ही थोड़ी सरी थोड़ी सी पटली होती है इसलिए गैस की दॉड़को में ने कम कर दिया है 10-12 लचुन की कलीया है चॉप करके मैं इसमें डाल दी आए हैं इसको थोड़ा से लाइट्री ब्राउन कलर चैजिये को देखिए लाइट ड्राउन कलर यहां पर आ चुका है तो आधा हम निकाल देंगे और आधा इसी में छोड़ देंगे आधा हमने इसी में छोड़ दिया है कटिंग हमने पहले से कीवी तो सबसे पहले प्यांच अब कर दूंगा मैं गैस की फ्लेम को तेज कि आप लो फ्लेम तो आधा तेल तो गायव हो देखिए तो बहुत कम तेल हमने डालाते हैं यहां पर तो यह खुश्बू आएगी ना इस फ्लेम की आएगी यह जो धुआ दिख रहा है आपको सब जादू इसी काया है अब बाकी सारी सबजें डालेंगे यहां पर मुश्रूम चला गया है ग सबजें की कॉंटिटी जादा होती है तो फ्राइडर्स खाने मज़ा आता है सॉफ्स लगता है यहां देखे मैं लगबद एक मिनट सौतिक है यहां अलकी सॉफ्स हुई है जादा इसको सॉफ्स नहीं करना जादा इसको पकाना नहीं यहीं पे हम डालेंगे जादू एक यही पर हम डालेंगे एक बड़ा चमबज एरोमेट पाउडर यह वेगई पाउडर है अगर आपके पास में नहीं है तो आप मेगी मसाला डाल सकते हैं यह ईसमें नमक होता है इसलिए हम नमक का इसमाल बिल्कुल नहीं करेंगे यहां पर विनेगर डालेंगे थोड़ा सा लेकिन लाइट प्राइट प्राहिट इसा सोटे करना है कि अपर अब अब घ्राइट करना है यह दो पहले डाला तहा प्रटाइब्ल में चला गया अब यह थोड़ा सा राइस में तो भोख पर राइस में जाएगा और इस तरह से हलके-ल के हाथों से इसको मिख्क लेघें lives तो यह जो भी ठूटना नीं चि़िए आगर आपका राइस कड़ाही में चिपग रहाए है तो इसका मतलब साइडं से फ्राइडर्स बना आए नहीं है इस्के हाँ अजी से करना है वहना चाओन टूटने लग जाएगा चाओन यहां पर अच्छी तरह से गरम हो गया है तो थोड़ा सा ब्लैक पेपर एक छूटी चमबच आप वाइट पेपर भी डाल सकते हैं यहां पर और शद्ध हनुसा धनिया चाएगा वैसे इसके अंदर इस्प्रिंग ओनियन ह अगर नहीं हो तो धनिया डाल दीजे और यह लीजे एक शांदार फ्राइड राइज बनके तयार हो चुका है मार्केट वाला भी फेलेस के आगे तो यह खिला खिला फ्राइज हमारा यहां पर रेडी हो चुका है बहुत ही गजब की खुश्बू आ रही है और होता है वह यह होता है उपर से फ्राइड लेसुन डाल दिया बड़ी आसा टेस्ट आएगा इसका क्रंच जब मुह में आता है तो और भी अच्छा लगता है तो कैसे लगी आपको आज की रेसिपी जरू बताएं अच्छे लगी तो लाइक करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें तो फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ में जय हैं दोस्तों